क्या बात है पंडित जी, सब कुशल मंगल तो है ना?
आपने अपनी बेटी की जन्म कुंडली नहीं बनवाई है क्या?
जी नहीं, मेरे पति इन सब बातों में विश्वास नहीं करते।
सत्य को नहीं मानते? अजीब बात है।
आपने मेरी बेटी की कुंडली बना दी?
हाँ, बना चुका हूँ, परंतु आप लोगों को शायद ही मालूम नहीं है, इसलिए बिना सोचे समझे अपनी बेटी की शादी का निर्णय ले लिया।
क्यों, कोई समस्या है क्या?
अगर पहले पता होता तो समस्या का समाधान किया जा सकता था, परंतु अब तो विवाह पर ही अंकुश लगाना होगा।
मतलब बात क्या है?
आपको पता नहीं शायद आपकी सुपुत्री की कुंडली मांगलिक है।
ये क्या कह रहे हैं आप?
हाँ, उसका विवाह अजीत के साथ नहीं हो सकता, और अगर हो भी गया तो इससे अजीत के जीवन को हानि हो सकती है। हो सकता है कोई बहुत बड़ी दुर्घटना हो जाए, इससे अजीत का जीवन नर्क बन सकता है।
नहीं पंडित जी, मेरी बेटी की शादी अजीत के अलावा किसी और के साथ नहीं हो सकती, और ना ही मेरे पति इस बात के लिए मानेंगे।
देखिए, जो मेरा कर्तव्य था वो मैंने कहा, आगे सोचना आप लोगों का काम है। हाँ, एक बात जरूर बोलना चाहूंगा कि हठी पिता अपने पुत्री के जीवन को नर्क बना सकता है। आगे आप लोगों पर निर्भर करता है। चलता हूँ, नमस्कार।
हे भगवान, अब ये कौन सी नई परीक्षा में उलझा रहे हो? सुनिए, वो मैं कह रही थी कि
हाँ हाँ, तुम यही कह रही होगी कि चाय लेकर के आई हो, ठंडी हो रही है, पी लो। मैंने देख लिया, मैं पी लूंगा।
नहीं, बात ये नहीं थी, बात कुछ और है।
क्या बात है, तुम्हारे चेहरे का रंग क्यों इतना उतरा हुआ है?
जी वो पंडित जी आए थे।
तो क्या कोई गलत बात कह दी? भाई ये पंडितों के चक्कर में पड़ी रहोगी ना तो ऐसा ही होगा। जिंदगी की चलती हुई गाड़ी भी ना पटरी से उतर जाएगी।
बात हमारी बेटी की है।
अरे तो ऐसा क्या कह दिया होगा उन्होंने कि तुम इतनी परेशान हो रही हो?
उन्होंने दिव्या और अजित की कुंडली मिलाकर देखी।
और यही कहा होगा कि दोनों की शादी मत करो, है ना?
जी।
तुम जानती हो कि मैं इन सब बातों में विश्वास नहीं रखता, फिर भी तुम मुझे ये सब बातें कर रही हो।
आप इस बात को मजाक में मत लीजिए, ये हमारी बेटी की जिंदगी का सवाल है।
अच्छा बोलो, उन्होंने क्या कहा कि हमें क्या करना चाहिए?
उन्होंने कहा कि दिव्या मांगलिक है,
तो
उसकी शादी अगर अजीत के साथ हो गई तो कुछ भी हो सकता है।
अरे कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा।
भगवान के लिए आप समझने की कोशिश कीजिए, आप कुछ भी कीजिए,
अच्छा ठीक है, तुम बताओ मैं क्या करूं?
ये शादी रोक दीजिए।
मतलब उस पंडित की बात मानकर मैं अपनी बेटी का दिल तोड़ूं और अपनी जुबान से फिर जाऊं मैं? क्या कहेंगे दुनिया वाले? पूरी दुनिया को पता है कि अजीत और दिव्या की शादी हो रही है। कैसी बात कर रही हो तुम?
देखिए, हम दुनिया वालों को समझा सकते हैं, लेकिन हमारी बेटी की जिंदगी तो बर्बाद नहीं कर सकते ना। अब कुछ भी कीजिए।
तुम रहने दो। देखो पद्मा, तुम पढ़ी लिखी होकर के ये पुरानी परंपराओं में मत रहो। और दुनिया में जो लोग शादी करते हैं, क्या हर कोई कुंडली को देख करके शादी करता है? नहीं ना।
हमें दुनिया वालों से क्या मतलब, हमें सिर्फ अपनी बेटी के बारे में सोचना चाहिए।
ठीक है, तुम उस पंडित को बुलाओ, मैं उससे पूछता हूं।
आंटी जी बताइए ना, पंडित जी ने क्या कहा?
क्या बताऊं, कैसे बताऊं, यही समझ में नहीं आ रहा। ये समझ लीजिए कि अजीत और दिव्या की शादी नहीं हो सकती।
क्यों नहीं हो सकती?
क्योंकि दिव्या मांगलिक है। अजीत और दिव्या की शादी नहीं हो सकती।
क्यों नहीं हो सकती?
क्योंकि दिव्या मांगलिक है।
मम्मी जी, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता।
ऐसा नहीं होता बेटा, इंसान दुनिया में आया है तो उसे दुनिया के रीत रिवाज सब कुछ मानना पड़ता है। अगर तुम्हारी शादी दिव्या के साथ हुई तो इसका सबसे ज्यादा असर तुम पर होगा। हो सकता है कि तुम्हें बहुत बड़ा नुकसान हो, या ये भी हो सकता है कि तुम्हें बहुत सारी तकलीफें सहनी पड़े। कभी कभी तो इंसान के साथ इतना बड़ा हादसा हो जाता है कि वो उसे मौत के मुंह तक ले जाता है।
मम्मी जी, मैं आज के दौर का पढ़ा लिखा लड़का हूं, इन सब बातों पे विश्वास नहीं करता।
जरा सोचो, अगर ये सारी बातें सच हो जाए तो इससे तो अच्छा है ना कि हम सब कुछ जानते हुए किसी बात का रिस्क ही ना ले।
लेकिन आंटी जी, बात इतनी आगे तक बढ़ चुकी है, अगर हम अब शादी रोकेंगे तो हमारी बहुत बदनामी होगी। और वैसे भी दामिनी की शादी को लेकर लोगों ने हमारा बहुत मजाक उड़ाया है।
मम्मी जी, आप टेंशन मत लीजिए, जैसा चल रहा है उसे चलने दीजिए। अगर मेरी दिव्या के साथ शादी नहीं हुई, मैं वैसे भी मर जाऊंगा।
अजीत भैया, आंटी बिल्कुल सही कह रही हैं। बड़ों की बातों को ऐसे ठुकराया नहीं जाता है।
जब मैंने बोल दिया कि मैं इन सारी बातों पे विश्वास नहीं करता तो आप लोग मुझसे बहस क्यों कर रहे हैं? मैं फैसला कर चुका हूं, मैं शादी करूंगा तो सिर्फ दिव्या के साथ, चाहे कुछ भी हो जाए।
आंटी,
इसे समझा देना कि वो ऐसा कोई पागलपन ना करे।
आंटी भैया बहुत जिद्दी हैं। वो एक बार जो सोच लेते हैं बस वही करते हैं। उन्हें समझाना बहुत मुश्किल है।
मैंने वही कहा जो जनपत्रिका में लिखा है।
पंडित, तुमने कभी अपनी कुंडली देखी है?
देखिए ना,
तो क्या अपनी कुंडली में यह लिखा है कि तुम घर घर जाके शादी कराओगे, कुंडलियों का मेल करोगे और उससे जो पैसे कमाओगे उससे अपनी जिंदगी की गाड़ी चलाओगे, ऐसा लिखा था?
ऐसा सोचना आपका है श्रीमान जी। ऊपर वाला सबका भाग्य एक जैसा नहीं लिखता। मेरे भाग्य में यही लिखा है सो मैं कर रहा हूं।
तो आप अपने भाग्य को बदल क्यों नहीं लेते?
असंभव। ऊपर वाले ने जो रेखाएं खींचती हैं उसको ना ही कोई मिटा सकता है और ना ही कोई बदल सकता है।
तो तुम मेरी बेटी के भाग्य की रेखा को कैसे बदल दोगे?
मैं समझा नहीं।
जैसा कि आपने कहा कि मेरी बेटी मांगलिक है, अगर उसकी अजीत से शादी हो गई तो अनर्थ हो जाएगा और उसका जीवन नरक बन जाएगा।
हाँ संभव है।
अच्छा, अगर उसके भाग्य में यही लिखा है तो उसकी शादी को रोक करके आप उसके भाग्य को बदल कैसे देंगे? जैसे कि अभी अभी आपने कहा कि भाग्य की रेखाओं को ना बदल सकते हैं और ना ही मिटा सकते हैं। क्यों? कोई जवाब नहीं है ना आपके पास? होगा भी कैसे? क्योंकि आप लोग थियरी में बिलीव करते हैं और मैं प्रैक्टिकल आदमी हूं, प्रैक्टिकल बातों पर ही विश्वास करता हूं। इसलिए अजीत और दिव्या की शादी होगी, ये तय है। आप समझ गए?
भगवान दिव्या का भला करे।
ये कैसी बात कर रही हो मम्मी आप? मैं एक पढ़ी लिखी लड़की हूँ और मैं इन सब बातों को नहीं मानती।
समझने की कोशिश क्यों नहीं करती? ये सब तेरे भले के लिए कह रही हूँ।
और मेरी भलाई इसी में है कि मैं अजीत के साथ शादी करूं।
लेकिन उस पंडित जी ने कहा कि
क्या कहा पंडित जी ने? यही कि अजीत से मेरी शादी नहीं हुई तो मेरी जिंदगी नरक बन जाएगी।
हाँ, यही कहा।
और पंडित जी ने कुंडली का दूसरा रूप नहीं देखा?
मतलब
यही कि अगर अजीत के साथ मेरी शादी नहीं हुई तो मैं अपने आप को खत्म कर लूंगी।
मेरा Aashiyana, मेरा Aashiyana, मेरा Aashiyana.
और पंडित जी ने कुंडली का दूसरा रूप नहीं देखा?
मतलब
यही कि अगर अजीत के साथ मेरी शादी नहीं हुई तो मैं अपने आप को खत्म कर लूंगी। और अब फैसला सिर्फ आपके हाथों में। आप मेरी जिंदगी को नरक बनाना चाहते हो या फिर मुझे मारना चाहते हो?
मैं तो समझने की कोशिश नहीं कर रही है।
मैं समझ चुकी हूँ मम्मी, अब आप समझने की कोशिश करो। पिछली बार तो आपने मुझे बचा लिया था, लेकिन इस बार मुझे मरने से नहीं बचा पाओगे आप। मर जाऊंगी मैं।
ये लीजिए mister Tejani, token amount.
Thank you, मुबारक हो।
Thank you, आपको भी मुबारक।
मुबारक हो। अरे भाई, शादी से पहले ही बच्चे का नाम रखते हैं क्या कभी? अरे, अभी से मुबारकबाद क्यों दे रहे हैं भाई आप?
Shut up Banwari, shut up. कभी कभार तो शुभ बातें कर लिया करो।
इनका कसूर नहीं है देवराज साहब, इनकी नौकरी का कसूर है। दूसरों का बुरा करेंगे तभी तो आपके सामने अच्छे बने रहेंगे ना।
कभी कभी तो ये जो है ना, मुझे मिस्टर यूनुस परवेज यानी कि भंडारी लगते हैं त्रिशूल के। <laughs>
<laughs> ओके, अब मैं चलता हूँ।
You most welcome, but एक बात ध्यान में रखिएगा प्लीज, ये मॉल ऐसा बनना चाहिए कि लोग देखते रह जाएं।
अरे देवराज साहब, लोग तो बाद में देखेंगे, पहले तो आप देखते रह जाइएगा।
<laughs> That's good, that's the spirit. Thank you, thank you so much.
Welcome.
Okay, thank you.
Hi Damini.
अरे रूपाली तुम?
दामिनी एक बात तो बताओ, तुम्हारी नजरों में मेरी कोई कीमत है भी या नहीं?
अरे रूपाली, अगर नहीं होती तो मैं,
कोई कीमत है भी या नहीं?
अरे रूपाली, अगर नहीं होती तो मैं तुमसे रिश्ता थोड़ी ना रखती।
दामिनी, हर्ष आपका अच्छा दोस्त है ना,
रूपाली, ये भी कोई पूछने की बात है?
और वो आपकी कितनी सुनता है?
हाँ सुनता है, हमेशा सुनता है, लेकिन बात क्या है?
वो मुझसे शादी करने के लिए मना कर रहा है, बहाने बना रहा है,
तो उसे मनाओ रूपाली।
वो नहीं मान रहा है। दामिनी, सिर्फ अब तुम ही उसे मना सकती हो। उससे कहो कि मुझसे शादी कर ले।
रूपाली, हर्ष तुमसे प्यार करता है और मैंने सुना है कि तुम दोनों उस दिन मिले थे। ये सुन के मुझे बहुत खुशी हुई।
दामिनी, वो सिर्फ एक गलत फहमी थी। उस दिन तो सिर्फ मैंने अपने प्यार का इजहार किया था, लेकिन हर्ष ने अभी तक कुछ नहीं कहा है।
तो रूपाली, तुम मुझसे क्या चाहती हो?
हर्ष को समझाओ दामिनी, वो मुझसे मिलता तो है, लेकिन उसका दिमाग हमेशा कहीं और होता है। वो मुझसे बात तो करता है, लेकिन उन बातों का मतलब कुछ और ही निकलता है। तो डर लगने लगा है कहीं वो मुझे छोड़ के ना चला जाए, कहीं वो मुझसे दूर ना चला जाए। तो लगता है वो मुझसे प्यार भी नहीं करता है।
देखो रूपाली, मैं उसे सिर्फ समझा सकती हूँ, अगर वो नहीं माना तो मैं कुछ कर नहीं सकती।
एक बात पूछूं तुमसे दामिनी?
हाँ पूछो।
दामिनी, कहीं भैया से तुम्हारी शादी नहीं हो पाई कहीं इसलिए तो?
ऐसा नहीं है रूपाली, वो तो सिर्फ एक मेरी जिंदगी का हिस्सा था और उसके कारण मैं तुमसे कोई मनमुटाव रखूं ये तो बहुत गलत बात होगी ना। ऐसा बिल्कुल नहीं है।
दामिनी, फिर तुम मेरी हेल्प क्यों नहीं कर रही हो? अगर हर्ष ने मुझे अपनाया नहीं ना तो मैं कुछ कर बैठूंगी, मैं आत्महत्या कर दूंगी। पिछली बार भी मैंने आत्महत्या करने की कोशिश की थी, तब मैं बच गई थी, लेकिन इस बार नहीं बचूंगी। मर जाऊंगी मैं हर्ष के लिए, मर जाऊंगी।
रूपाली,
अब तुम्हें कॉफी पसंद है ना? मैंने तुम्हारे लिए ऑर्डर कर लिया है, सोचा कि तुम टाइम पे आओगी। वैसे भी तुम सिर्फ 2 मिनट लेट हो।
अरे हर्ष, मैं एक मिनट भी लेट नहीं होती, पर ट्रैफिक इतना था कि अगर कोई नौकरी के लिए निकले तो इस ट्रैफिक की वजह से नौकरी छूट जाए। <laughs>
तो अगर कोई लड़की वेट कर रही हो और लड़का लेट हो जाए और ट्रैफिक में फंस जाए तो छोकरी छूट जाए। <laughs> अच्छा बताओ क्यों बुलाया यहाँ पे?
हर्ष, मुझे तुमसे कुछ जरूरी बात करनी थी जो मैं घर में नहीं कर सकती।
हाँ सो तो है।
वैसे भी तुम जानते हो, अगर घर में हमने कोई बात शुरू की और कोई बीच में आ जाए तो बातों की तार ही टूट जाती है, वो मजा नहीं रह जाता।
हाँ, अगर जरूरी बात अधूरी रह जाए तो टेंशन हो जाती है।
इसलिए मैंने सोचा कि कॉफी शॉप में आराम से बात हो जाएगी।
लो आ गई कॉफी। तो चलो हम कॉफी पीते पीते ही बात करेंगे।
<laughs> हर्ष, मैं तुमसे एक बात कहना चाहती हूँ, पर वादा करो कि इनकार नहीं करोगे।
वादे की जरूरत नहीं है, कह के तो देखो, इनकार नहीं करूंगा।
तुम्हारे लिए मेरे दिल में एक बात थी जो मैं हमेशा से कहना चाहती थी।
क्या बात?
अब लेकिन वादा करो जो मैं कहूंगी वो करोगे?
100% बोल के तो देखो।
अब तुम रूपाली से शादी कर लो। हर्ष, हर्ष क्या हुआ? कुछ तो बोलो।
कुछ नहीं, कुछ नहीं।
नहीं नहीं, कोई बात तो जरूर है। हर्ष, तुम मेरे बहुत अच्छे दोस्त हो और मुझे तुम पर बहुत नाज है।
चलो अपने दिल की बात कह दो।
तुम मेरे दिल की बात जानना चाहती हो?
हाँ हर्ष, बोलो ना, मत छुपाओ।
तो मेरे दिल की बात यह है कि मैं रूपाली से बिल्कुल प्यार नहीं करता, तो फिर मैं उससे शादी कैसे कर सकता हूँ?
क्यों, क्या प्रॉब्लम है रूपाली में? क्या कमी है उसमें?
उसमें कोई बुराई नहीं, मैं जानता हूँ कि वो एक बहुत अच्छी लड़की है।
फिर टेंशन क्या है हर्ष?
प्रॉब्लम यह है कि मैं उससे प्यार नहीं करता, बस।
मैं कुछ समझी नहीं।
सीधी सी बात है दामिनी, अगर पति और पत्नी के बीच प्रेम ना हो तो उस रिलेशन का कोई मतलब ही नहीं होता।
तुम रूपाली को पसंद तो करते हो ना हर्ष?
मैंने कहा कि वो एक अच्छी लड़की है, बस।
तो बस प्यार भी हो जाएगा उससे।
ये कभी नहीं हो सकता दामिनी।
हर्ष, तुम्हें पता है प्रेम की पहली सीढ़ी पसंद होती है।
तुम ये नहीं समझोगी, तुमने कभी किसी से प्यार नहीं किया ना।
हर्ष, मेरी बात छोड़ो, मुझे इतना पता है कि रूपाली एक बहुत अच्छी लड़की है। वो इतनी अच्छी है कि एक दिन अपने लिए तुम्हारे दिल में प्यार जगा लेगी।
और ये तुम्हें कैसे मालूम?
ये मुझे उसकी बातों से लगा।
तो रूपाली तुम तक पहुंच गई।
उसके मेरे पास आने से मुझे एक और बात पता चल गई।
क्या?
तुम्हें पता है सब लोगों को कॉन्फिडेंस है कि हर्ष दामिनी की कोई भी बात नहीं टालेगा। और तुमने भी अभी यही कहा था ना हर्ष, तुम रूपाली से जाकर मिलोगे, तुम्हें मेरी कसम।
Aashiyana प्रायोजक लाइफ बॉय सोप, 10 इन्फेक्शन वाले कीटाणुओं से सुरक्षा।